नमस्कार, स्वागत है आपका Zee Business में। मैं हूं दीपांशु भंडारी। साल 2020 हाफ वे मार्क पर पहुंच चुका है। अब आने वाले छह महीनों पर है हमारी नजर। क्या-क्या बदला है पिछले छह महीनों में, अगले छह महीने क्या हो सकता है, महामंदी आएगी या फिर आपको मिलेगा बड़ा मौका, कौन से सेक्टर्स अच्छे या खराब रहेंगे, क्या आप अपनी एसआईपी बरकरार रखें या फिर इसमें करें कुछ बदलाव। इन सारे सवालों के जवाब बताने के लिए हमारे साथ तैयार हैं Zee Business के मैनेजिंग एडिटर anil singhvi। तो शुरुआत करते हैं हमारा स्पेशल शो BETTER HALF. बहुत बहुत शुक्रिया अनिल जी हमारे साथ जुड़ने के लिए और ढेरों बातों पर आपकी चर्चा करनी है। आने वाले छह महीनों के लिए भी आपका आउटलुक लेना है, पर उससे पहले एक छोटा सा रिकैप रिवाइंड कर लेते हैं।
हम्म।
ये जो पिछले छह महीने बीते हैं काफ़ी वॉलेटाइल रहे, काफ़ी उतार चढ़ाव रहा, नई चीज़ें सीखी हैं, आपके हिसाब से कैसे रही है?
देखिए, पिछले छः महीनों में ज़्यादातर चीज़ें उम्मीद के मुताबिक थी।
जी।
एक सबसे बड़ी चीज़ उम्मीद से हटकर हुई वो थी रशिया और यूक्रेन के बीच में युद्ध।
हम्म। हम्म।
वो ठीक ठीक से ऐसा अंदाज़ा नहीं था कि हो ही जाएगा, हो जाएगा तो इतना लंबा चलेगा।
बिल्कुल।
ये दो चीज़ें हुई जो लोगों ने अंदाज नहीं लगाया था। बाकी तो देखिए, अमेरिका में लिक्विडिटी बहुत है, ब्याज दरें बढ़ेगी, वो रशिया यूक्रेन नहीं होता तब भी होना था।
हम्म। तब भी होना था।
तो ये चीज़ें तो काफ़ी हद तक पता थी, लेकिन क्या नहीं पता था, क्या अनएक्सपेक्टेड हुआ, वो रशिया और यूक्रेन का युद्ध हुआ और वो भी लंबा चल गया।
बिल्कुल। हम्म।
और इसकी वजह से जो महंगाई बढ़ी है वो उम्मीद से कहीं ज़्यादा बढ़ गई। अंदाज़ा था महंगाई बढ़ेगी, सबको पता था, लेकिन 40 साल के ऊपरी स्तरों पर महंगाई पहुंच जाएगी ये किसी को अंदाज़ा नहीं था।
बढ़ेगी। हम्म। हम्म।
और दूसरा, कच्चे तेल के दाम 120-130 डॉलर पहुंच जाएंगे, ये अंदाज़ा नहीं था।
एग्जैक्टली। हम्म।
बाकी तो उम्मीद के मुताबिक ही कह सकते हैं कि जो हुआ है पहले छः महीनों में, जो बदला है वो ये तीन बड़े फैक्टर बदले हैं कि 40 साल के ऊपरी स्तरों पर महंगाई, कच्चा तेल महंगा और रशिया और यूक्रेन का युद्ध।
हम्म। हम्म। बिल्कुल, और ये तीनों फैक्टर्स कंबाइन होकर हमने देखा है बाजार का क्या हाल हो गया। अच्छा, इसमें एक फैक्टर मैं और जोड़ना चाहूँगा सर, और वो है जिस तरह की एफ आई आईज़ की हमने सेलिंग देखी है इस बाजार में। हमारे घरेलू निवेशक तो ऑफकोर्स संभाले हुए हैं और अच्छा परफॉर्मेंस उनके बारे में भी बात करेंगे, पर एफ आई आईज जिस तरह से बेच रहे हैं, पिछले आठ दस साल में जितना नहीं बेचा वो पिछले छह महीने में बेच चुके हैं।
करेक्ट।
ये कैसे हो गया सर?
दीप, वैसे तो आमतौर पर जब जब भी अमेरिका में ब्याज दरें बढ़ने का सिस्टम शुरू होता है या अमेरिका में लिक्विडिटी टाइट करने की सिचुएशन शुरू होती है फेड की तरफ से, तब तब इमर्जिंग markets में एफ आई की बिकवाली होती है।
जी।
इमर्जिंग markets का मतलब उभरते हुए देश या फिर डेवलपिंग कंट्रीज जैसे कि हम हैं, जहां पर विदेशों से पैसा आता है बाजार में, वो पैसा लगाते हैं।
हम्म।
और एक ये ट्रेंड है तो ये सबसे बड़ा कारण है एफ I की बिकवाली का, और ये पहली और आखिरी बार नहीं हुआ है, पहले भी हो चुका है और आगे भी ऐसी सिचुएशन आएगी तो होगा ही होगा।
हम्म। पहले भी हुआ। हम्म। हम्म।
खाली हिंदुस्तान में से नहीं निकाला है, लगभग हर market में से निकाला है, तो ये ये हो गई होगा।
हम्म। ठीक है।
पहला और सबसे बड़ा कारण ये। बाद में दो छोटे मोटे कारण हैं जो और बता दूं।
हम्म।
एक, हमारे बाजार कंपेरेटिवली महंगे हैं।
जी।
वो महंगे कैसे? चाहे आप अमेरिका से कंपेयर करें तो भी हम महंगे हैं, क्योंकि अमेरिका ज़्यादा गिर चुका है हमसे।
अच्छा। हाँ, करेक्ट।
अगर देखिए सत्रह अठारह परसेंट डाउ गिरे और हम भी उतने ही गिरे तो हम महंगे ही है ना।
हम्म। हम्म।
कायदे से ट्रैक रिकॉर्ड ये कि एमर्जिंग markets और भारतीय बाजार अमेरिका के मुकाबले में सस्ते होने चाहिए, तभी तो अमेरिका वाले आके यहाँ पैसा लगाएंगे।
बिल्कुल। एग्जैक्टली।
ऊपर से नैस्डैक तो तैंतीस पैंतीस परसेंट अगर गिर चुका है तो हम हमारे कंपेरिजन में बहुत सस्ता है।
हम्म हम्म।
तो इसलिए आज से एक और एक और आप महंगा दूसरे एमर्जिंग market से गिनिए, वो बहुत सस्ते हो चुके हैं हमारे कंपैरिजन में, हम अभी भी कंपेरेटिवली महंगे।
बहुत सस्ता है। हम्म। राइट राइट।
तो जब जो बाजार अभी भी महंगा है, वो होता है ना कि आपका जिसमें पैसा बना हुआ है या जहां आप अभी भी प्रॉफिट में वो बेच दीजिए, कभी भी लॉस वाली सिचुएशन आती है, तो एफ I के लिए भी वही है, हमारा market अभी भी थोड़ा महंगा है।
हम्म। एग्जैक्टली एग्जैक्टली।
और तीसरी बात है कि जब दूसरे बाजार ज़्यादा करेक्ट हो चुके हैं, स्पेशली खुद के अमेरिका के बाजार, और अगर उन्हें आज फ्रेश पैसा लगाना है तो फिर वो इंडिया में क्यों लगाएं?
हम्म।
फिर क्यों ना वो नैस्डैक वाले stocks में लगा लें, क्यों ना वो अमेरिका वाले stocks में लगा लें, क्यों ना कोई दूसरे एमर्जिंग markets में लगाएं जो ज़्यादा सस्ते हो चुके हैं।
हम्म।
तो ये तीन कारण हैं बड़े।
एग्जैक्टली।
हमारा अच्छा होना भी
हाँ, एक तरह से खराब ही है।
एक तरह से खराब है, एफ I को मौका मिल रहा है बेचने का।
हम्म। बिल्कुल, तो मौका मिल रहा है और काफ़ी बड़ी बिकवाली भी कर रहे हैं। अच्छा सर, समझाइए, आपने अपने इन्फ्लेशन की बात करी, मालूम था इन्फ्लेशन ऐसा नहीं है, हमारे लिए तो हमेशा इन्फ्लेशन एक हाई लेवल पर ही रहा है एक तरह से, बट इतना बड़ा कंसर्न कैसे होगा कि अब कोई भी बात हो सबसे पहले इन्फ्लेशन ही सामने आता है?
जी। तो बढ़ भी तो इतना ज़्यादा गया दीप, चालीस साल के ऊपर स्तरों पर इन्फ्लेशन है।
हम्म।
देखो फेड ने एक्सेप्ट ही किया।
जी।
सो एक्चुअली सही देखा जाए तो महंगाई पहले हम बढ़ने दे रहे थे कि पैसा डालो सिस्टम में, लिक्विडिटी रखो, ब्याज दरें नीचे रखो, डिमांड आएगी, हम इसी से बचेंगे।
हम्म। राइट।
और अमेरिका की इकोनॉमी और दुनिया भर की इकोनॉमी बची भी उसी से, तो ये तो पता था कि इससे इन्फ्लेशन बढ़ना है, लेकिन क्या 40 सालों के हाईएस्ट लेवल पर पहुंच जाएगा, साढ़े आठ परसेंट पहुंच जाएगा, ये किसी ने सोचा नहीं।
उसी से। हम्म। जी। ये नहीं सोचा।
अब प्रॉब्लम क्या है कि महंगाई का भूत इतना बड़ा हो चुका है कि उसको आपको तुरंत काबू में करने की ज़रूरत है, है ना।
हम्म।
तो वो वो पेशेंट इतना बीमार है कि आप खाली है ना छोटे मोटे डोज डोज से चलेगा नहीं, अब उसकी सर्जरी करनी पड़ेगी।
हम्म। करेक्ट। करेक्ट। हम्म।
एक तो एक आप लिक्विडिटी डालना बंद कर दें, जितनी है उतनी है, अब वो नहीं, आप निकाल भी रहे हैं वापस पैसा, अमेरिका का फेड निकाल भी रहा है, और दूसरा ऊपर से ब्याज दरें बढ़ा रहे हैं तेज़ी से।
हम्म। करेक्ट।
अब पता चला कि आपकी आपका जो भी मंथली कमाई है उसका 20 परसेंट आपका ईएमआई में जाता था, उसकी जगह पैंतीस परसेंट जाने लगा।
हम्म। करेक्ट।
तो सो इस वक्त सबसे बड़ी समस्या है कि जैसे आप तेज़ी से ब्याज दरें बढ़ा रहे हैं, जैसे आप सिस्टम में लिक्विडिटी कम कर रहे हैं, ग्रोथ पर असर आना ये शुरू हो रहा है।
बढ़ गया। ग्रोथ पर असर।
तो ये बड़ी समस्या महंगाई अचानक से हुई है, लेकिन हमने होने दिया इसलिए हुई है।
हम्म। होने दिया उसने नहीं। इस पर एक इंटरेस्टिंग सवाल बनता है सर, क्योंकि महंगाई की आपने बात करी, पहले लिक्विडिटी दे रहे थे, अब लिक्विडिटी निकाल रहे थे।
जी हम्म।
दोनों तरह दोनों में फर्क क्या होता है अगर आप market के लिहाज से देखें? ईजिंग साइकिल जो एक माना जाता है और अब जो ये टाइटनिंग साइकिल शुरू हुआ है, ये क्या है?
हाँ, तो ईजिंग साइकिल का मतलब ये कि जहाँ सब कुछ बढ़िया है लाइफ में, आराम से जितना पैसा चाहिए सिस्टम में मिलता है, जिसको उधार लेना उधार ले, उधार लेके और सस्ता मिल रहा है, चाहे जितना मिल रहा है, आप बिजनेस करिए, डिमांड अच्छी है, सब कुछ ठीक है।
हम्म। हम्म। सब कुछ ठीक है।
तो ऐसी सिचुएशन में वो सबको अच्छा ही अच्छा दिखता है।
हम्म।
और ईजिंग साइकिल में तब market में तेजी होती है, और तेजी होती है जितनी होनी चाहिए उससे ज़्यादा होती है।
ज़्यादा होती है, बिल्कुल।
मतलब पैसा है ना, खेल तो पैसे का ही है।
हम्म। एग्जैक्टली।
अगर सस्ता पैसा है, ढेर सारा पैसा है, तो आप कहीं कहीं तो लगाएंगे, करेक्ट।
हम्म। बिल्कुल लगाएंगे। हम्म।
और तब आप वैल्यूएशन नहीं देखते, तब आप एसेट क्लास नहीं देखते, अरे भाई है लगाओ ना, आज नहीं लगाओ कल महंगा मिलेगा।
हम्म। एग्जैक्ट।
अब आइए इसके रिवर्स टाइटनिंग साइकिल जो अभी होना शुरू हुआ है, इसमें क्या होता है, ब्याज दरें बढ़ने लगती है, तो एक तो महंगा पैसा मिल रहा है और दूसरा मिल भी कम रहा है पैसा।
हम्म। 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 जी। हम्म।
लिक्विडिटी फेड हमारा आरबीआई सिस्टम में कम करता है, तो इजीली अवेलेबल नहीं है।
हम्म।
एक तो पहले से ही कम मिल रहा है, ऊपर से ज़्यादा महंगा मिल रहा है।
हम्म।
अब आप वो पैसा उधार लेकर कुछ भी बिजनेस करें या कंजम्पशन करें तो आपकी कॉस्ट तो बढ़ रही है, करेक्ट।
हम्म। बढ़ रही है, बिल्कुल। हम्म।
एक घर खरीदने के लिए अगर आपको साढ़े छः परसेंट पे लोन मिल रहा है, साढ़े आठ परसेंट पे मिल रहा है, तो ऐसे आपको लगेगा दो परसेंट, अरे भाई वन थर्ड आपको ज़्यादा देना पड़ रहा है, करेक्ट।
हम्म। एग्जैक्टली एग्जैक्टली।
सो वो आपकी डिमांड खत्म करेगा।
हम्म।
तो ऐसे में वो टाइटनिंग जो शुरू होती है उसमें भी एक्सेस मंदी होती है।
हम्म।
तो तेजी और मंदी दोनों में टाइटनिंग और ईजिंग वाली जो साइकिल्स हैं उसमें दोनों तरफ बाजार में एक्सेस होता है। इसको रबर बैंड इफेक्ट बोलते हैं कि जब आप खींचते हैं तो भी एकदम इतना जोर से खींचते हैं और छोड़ते हैं तो भी एकदम सिकुड़ जाता है।
हाँ। हम्म। तब भी वैसा, हाँ।
तो एक तो ईजिंग साइकिल में बढ़ेगा तो भी बहुत ज़्यादा बढ़ेगा, और जब टाइटनिंग साइकिल में छोड़ेंगे तो एकदम सिकुड़ जाएगा।
हम्म। राइट। और वैसा हम होते हुए देख रहे हैं, वैसा हम होते हुए।
ऐसा वैसा माहौल,
इनफैक्ट यही आपने बात करी तो इससे एक और चीज़ निकल कर आई है। यूजुअली हम देखते हैं इकोनॉमिक्स में भी हमने पढ़ा है, आठ साल का एक साइकिल होता है, मंदी और ग्रोथ हर बार आती है, एक्सपेंशन और रिसेशन हर बार होता है, पर वो आठ साल के साइकिल में होता है।
करेक्ट, हम्म, राइट, हम्म,
पर ये दो तीन साल के, ये मंदी के, कोरोना के हिसाब से देख लें तो दो तीन साल में ये जो आठ साइकिल साल का साइकिल है वो होते हुए दिखा है। क्या अब आगे जाकर ये साइकिल और छोटा होते हुए दिख सकता है?
नहीं,
नहीं। क्यों?
मेरा मेरा ऐसा मानना है कि 2020 वाली जो सिचुएशन थी वंस इन अ लाइफ टाइम थी, जो न हमने पहले कभी देखी न शायद बाद में वापस कभी देखेंगे, क्योंकि ये वो ऐसी सिचुएशन थी जो कि जब आप कुछ ही नहीं कर सकते।
हाँ। ओके। हम्म। हम्म। हाँ।
आमतौर पर जब भी मंदी आती है तो मंदी आने में आपको करना क्या होता है, पैसा डालो, लिक्विडिटी डालो, काम ज़्यादा करो, ग्रोथ आएगी, ये सारी चीज़ें होती, राइट।
हम्म। हम्म।
2020 में क्या था, कुछ मत करो, घर में बैठे रहो, है ना, तो जाके आप बचेंगे।
कुछ मत करो, करेक्ट। हम्म।
सो आई I don't think, मतलब तो 2020 में जो रिएक्शन आया बाजार पे एकदम मंदी का, वो इवेंट की वजह से आया।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
ये इकोनॉमिक रिएक्शन नहीं था कि इकोनॉमी खड्डे में जा रही है, घट रही है, मतलब तेजी के साइकिल से मंदी के साइकिल में जा रहे हैं।
हाँ। हम्म। हम्म।
करेक्ट, ये वो सिचुएशन नहीं थी। इसलिए मेरा ये मानना है कि इकोनॉमिक साइकिल हो सकता है आठ साल के घटकर छः साल हो जाए, और इसी वजह से आप 2020 में घटे भी 50 दिन में और बढ़ने में भी आपने साल साल भर लगाया, इससे ज़्यादा टाइम नहीं लगाया।
जी। हम्म। बिल्कुल। हम्म।
लेकिन हर बार ऐसा नहीं होगा। तो ये ये एक बड़ा लेसन है जो सीखना चाहिए। जो लोग नए नए 2020 के बाद से market में आए, उनको ये लगता है कि अरे साल भर छः महीने में मंदी हो जाती है, बारह महीने में तेजी हो जाती है, दो साल में लिया बेचा और फर्स्ट क्लास पैसा बन गया।
हम्म। पूरा खत्म।
ना
ऐसा नहीं, <laughs> इतना आसान नहीं है।
ना, बिल्कुल नहीं। ये आपको थकाएगा, रुलाएगा, परेशान करेगा, आपका पेशेंस टेस्ट करेगा।
हम्म। हम्म।
तो भले आठ साल वाले साइकिल आपको वापस से ना देखने को मिले, आमतौर पर आठ आठ साल लगते हैं तेजी और मंदी के साइकिल में, आठ साल ना भी लगे तो दो साल भी नहीं होंगे।
हम्म। हम्म।
तो ये गलतफहमी बिल्कुल ना रखें कि दो साल में मंदी होकर वापस फुल फ्लेज तेजी हो जाएगी, टाइम तो लगेगा
समझ गया सर। अच्छा ये समझाइए, मंदी की जो बात चल रही है, क्या हमारे लिए मंदी आएगी आने वाले आधे महीने, आधे साल में?
ना, नहीं, मंदी नहीं आएगी।
ना, नहीं होगा। हम्म।
आ, मतलब मंदी का टेक्निकल चीज़ ये हो सकता है भाई, जिसको आप कहते हैं कि दो तिमाहियों तक आपकी जीडीपी ग्रोथ नेगेटिव रहे, तो भारत में स्लो डाउन होगा, मंदी नहीं होगी।
जी, नेगेटिव है। ओके, समझ गया, फर्क है दोनों में।
हाँ, धी, धीमे हम भी पड़ेंगे, हम वो ग्रोथ नहीं, सात परसेंट आठ परसेंट की ग्रोथ नहीं होगी, शायद पाँच परसेंट छः परसेंट पे आ जाए, डिपेंडिंग ऑन ग्लोबल माहौल, हमारी भी ग्रोथ कम होगी।
हाँ। हम्म। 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 हम्म।
लेकिन ऐसा नहीं कि आप मंदी में चले जाएंगे।
हम्म।
अमेरिका में भी मेरा उल्टा मानना है, टेक्निकली मंदी हो सकती है कि लगातार दो क्वार्टर में आपकी जीडीपी ग्रोथ नेगेटिव हो, लेकिन अगर आप तीन या चार साल का पीरियड लेकर चलेंगे और एवरेज ग्रोथ निकालेंगे तो आपकी मंदी नहीं होगी।
जी। अच्छा। हाँ। अच्छा, तो उतना होगा।
तो मेरे ख्याल से मंदी होगी, रेसेशन नहीं होगा, ऐसा मेरा स्ट्रांगली सोचना है।
ओके, ओके। हम्म।
उसका रीज़न ये है कि अगर कमोडिटीज़ के दाम कम आते हुए दिख रहे हैं और एक क्रूड और आपका नीचे आ गया, तो हो सकता है अमेरिका में भी उतने एग्रेसिवली आपको ब्याज दरें बढ़ाने की ज़रूरत ना पड़े और उतनी ज़्यादा टाइटनिंग करने की ज़रूरत ना पड़े।
हाँ।
तो टेक्निकली आपका अमेरिका में रिसेशन आ सकता है, लेकिन बड़ी रिसेशन होगी, लंबी चलने वाली, बहुत बड़ी मंदी, लोग जो बोलते हैं ना उन्नीस सौ तीस वाली एरिया, वैसा मुझे नहीं लगता, मुझे नहीं लगता।
बिल्कुल, ग्रोथ आ जाएगा। हम्म। वैसा कुछ नहीं होने वाला।
उसका रीज़न है दीप, दो रीज़न है।
हम्म।
एक, सारे ग्लोबल सेंट्रल बैंक समझदार हो गए, उनको पता है कि मंदी से निपटना कैसे है, पहली चीज़।
हम्म। जी।
और दूसरा, सब मिलके साथ में करते हैं।
हाँ, कोऑर्डिनेटेड है।
हाँ, ये 2008 के बाद ये बड़ी चीज़ हुई है कि, और 2020 में हमने वो टेस्ट भी कर लिया कि दुनिया भर के सेंट्रल बैंक समझते हैं कि मंदी से निकलने का तरीका पैसा दो, लिक्विडिटी दो, ब्याज दरें कम करो।
हम्म। देख लिया था। हम्म।
तो वो फॉर्मूला हाथ में आ गया, टेस्टेड है, दो बार टेस्ट कर लिया।
हम्म।
सो इसलिए मुझे लगता है कि बहुत बड़ा रेसेशन, बहुत लंबा रेसेशन अमेरिका में होगा, इसकी संभावना कम है। हमारे यहाँ तो नहीं होगा, ये पक्का है।
ये पक्का है।
यूरोप का मैं नहीं कह सकता भाई, ये कुछ वहाँ कुछ भी हो सकता है, भगवान मालिक है।
<laughs> वाइल्ड कार्ड है। हम्म।
मतलब एक तो इतने छोटे छोटे देश है ना, जो हमारे मुंबई कलकत्ता जितने हैं, है ना, उनसे भी छोटे हैं।
जी। करेक्ट। बिल्कुल।
सो उनके अपनी कोई स्ट्रेंथ ही नहीं है।
हम्म।
मतलब वो अगर एक ही चीज़ पैदा कर सकते हैं तो एक ही पैदा कर सकते हैं।
हाँ।
मतलब वो पूरी दुनिया पे बहुत डिपेंडेंट है पचासों चीज़ों के लिए।
बिल्कुल।
हम कैसे हैं, पूरे देश में हर चीज़ उगा सकते हैं, हर चीज़ बना सकते हैं, कुछ एक चीज़ें छोड़ दो, करेक्ट।
राइट। करेक्ट, हम कर सकते हैं।
इतनी बड़ी ज्योग्राफी, इतनी बड़ी पॉपुलेशन है, वो फ़ायदा यूरोप को नहीं है।
हम्म। जी।
तो यूरोप के कुछ कुछ देश भगवान मालिक है, उड़ भी सकते हैं, वहाँ बड़ी मंदी भी आ सकती है,
अच्छा। ओके।
वैसा हो सकता है,
वहाँ कुछ भी हो सकता है। बट अदरवाइज इंडिया को लेकर कोई मंदी नहीं, स्लो डाउन होगा, हंड्रेड परसेंट होगा। अमेरिका में रेसेशन टेक्निकली होगा, बड़ा जैसा लोग सोच रहे हैं वैसा नहीं होगा।
समझ गया। तो फिर उतनी बड़ी चिंता हमें तो एटलीस्ट नहीं करनी चाहिए।
करेक्ट
अच्छा ये बताइए सर, अब इन्वेस्टर्स को क्या करना चाहिए? काफ़ी सारे लोग चिंतित हैं, <laughs> कुछ लॉसेज में आ गए हैं, कुछ अभी भी मुनाफे में पर देख रहे हैं पोर्टफोलियो।
है अभी भी? अच्छा।
आपकी बात जो मानी होगी शॉर्ट ब्लास्ट एसआईपी वाले वो तो काफ़ी खुश, अभी भी अच्छे प्रॉफिट में, बट देख रहे हैं कि पोर्टफोलियो की वैल्यू कम होती जा रही है, उन्हें क्या करना है?
अभी भी प्रॉफिट में जी, कम हो रही है। हम्म, हाँ, मतलब बेचने के लिए लेट हो चुके हैं और खरीदने के लिए थोड़ी सी जल्दी हो सकती है।
अच्छा, hmm hmm too early to buy, okay,
हाँ, too late to sell, too early to buy, hold is best strategy. जो है बने रखिए। मतलब टाइमिंग, अगर टाइमिंग करने की थी कि समझो कोई बात, बहुत सारे लोग सोचते हैं कि अभी बेच के ले लूँ, तो ये विचार तो पहले आना था जब अठारह हज़ार था।
hmm hmm right, बिल्कुल,
अब इस समय ये विचार आना ठीक नहीं है।
अब ठीक नहीं है,
हाँ, ये विचार आने के लिए आप लेट हो चुके हैं।
ओके,
खरीदने के लिए उसकी मैं स्ट्रेटेजी आगे बताऊंगा अभी, लेकिन अदरवाइज मेरे ख्याल से अगर ये लोग सोचते हैं अभी बेच के वापस नीचे लूँ, होने में हो सकता है, कर भी सकता है, लेकिन वो बहुत मुश्किल काम है।
हम्म हम्म
इसलिए बेहतर है कि अगर आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हैं और आपने अब अठारह हज़ार साढ़े सत्रह हज़ार पे बुक नहीं किया तो अब शांति से बैठिए,
हम्म कोई अब होल्ड करिए, ओके ठीक है।
अब होल्ड करें।
अच्छा वैसे तो होल्ड करने की आप सलाह दे रहे हैं, हम मंदी और स्लो डाउन का भी फर्क बताए, बट हमारी कंडीशन आपको कैसी दिख रही है बाकी देशों या बाकी इकोनॉमी से देखें तो भारत के बाजार, भारतीय इकोनॉमी कैसी है इस समय?
हंड्रेड परसेंट बेहतर है और बहुत लोग इससे सहमत नहीं होंगे क्योंकि जो लोग लॉस में हैं, स्टॉक महंगे खरीद कर बेचे बैठे हैं तो उनको लगता है कि इकोनॉमी ख़राब है।
बेटर है? हम्म
देखिए, Stock Market में पैसा बनाना अलग चीज़ है, इकोनॉमी अच्छी या ख़राब होना अलग चीज़ है।
बिल्कुल, हम्म
ख़राब इकोनॉमी में भी आप पैसा बना सकते हैं और अच्छी इकोनॉमी में भी पैसा जा सकता है।
हम्म
आ, वो कहते हैं कि अमेरिका को छींक आए तो हमें जुकाम हो जाएगा, बुखार हो जाएगा।
राइट,
तो मैं ये कह रहा हूँ कि अब, अब अमेरिका को अगर छींक आएगी तो हमें फ़र्क नहीं पड़ेगा।
हम्म ओके,
हाँ, वो वो ज़माना चला गया। हाँ, उल्टा उनको बुखार आएगा तभी हमें छींक ही आएगी,
अच्छा उल्टा हो रहा है, हम्म ओके, ये ये बदल रहा है, हाँ, हम्म
क्योंकि हम बहुत बेहतर हैं इस लिहाज से कि हमारे यहाँ कंजम्पशन है, इस लिहाज से कि हमारे यहाँ प्रोडक्शन है, इस लिहाज से कि हमारे यहाँ ग्रोथ है, हमारे यहाँ कंज्यूमर्स है और हम ग्लोबली डिपेंडेंट कम है एक कच्चे तेल को छोड़कर, राइट।
हम्म जी,
कच्चा तेल छोड़ दे तो हमारी डिपेंडेंसी नहीं है ग्लोबल इकोनॉमी पे, उल्टा दूसरे लोग हम पे ज़्यादा डिपेंडेंट है।
हाँ, बिल्कुल, कंजम्पशन हमारा अच्छा है, हम्म
सो एक ही चीज़ हमारी बची है एनर्जी, और अगर उसको हमने कंट्रोल कर लिया कि अब हम एनर्जी के मामले में काफ़ी डिपेंडेंस अपनी कम कर लें तो हमें ग्लोबली फ़र्क भी नहीं पड़ता।
हम्म
तो कई बार लोग बोलते हैं हम क्यों डाउ देखते हैं, हम क्यों अमेरिका से संकेत लेते हैं।
राइट, हम्म
सिर्फ एक ही वजह है कि हमारे पास अभी भी एनर्जी को लेकर वो ताकत नहीं आई जो चाहिए, अभी भी हमारी डिपेंडेंस वो है।
एग्जैक्टली,
लेकिन उसको हटाकर आप देखेंगे तो हमारी इकोनॉमी दूसरे से बहुत बेहतर है और उस लिहाज से हम उतना ख़राब होंगे ही नहीं जितना दूसरे ख़राब है।
हम्म ये बड़ा बदलाव हो रहा है, हम्म हम्म
हंड्रेड परसेंट ये भरोसा आप हमेशा रखिए। होंगे, ऐसा नहीं कि रुपया हमारा भी सेवेंटी नाइन हुआ है, लेकिन दूसरी करेंसीज के मुकाबले में हम कम गिरे।
हम्म कम करें, बिल्कुल,
सो हम, हमें भी ग्लोबल ट्रेड में हिस्सा तो लेना ही है, उनके साथ हमारा भी अच्छा या ख़राब होगा, लेकिन ख़राब होगा तब कम होगा, अच्छा होगा तब ज़्यादा अच्छा होगा।
ज़्यादा अच्छा होगा, ये ये बड़ा, हम्म तो जब सुधरेगा हमारा ज़्यादा सुधरेगा।
ये अगले छः महीने के लिए सबसे बड़ी चीज़ है, हम हम ज़्यादा अच्छी करेंगे।
चलिए अच्छा सर, सुधरेगा ये आशा भी है, आपने समझा भी दिया, बट इस समय निवेशक क्या करें, क्योंकि एफ की सेलिंग है, टाइटनिंग भी हो रही है, तो अब अप्रोच क्या होनी चाहिए अगले छह महीने?
शांति से अपना इन्वेस्टमेंट बनाए रखें, ज़्यादा उछल कूद ना करें, उठा पटक ना करें, अपने आप को ज़्यादा समझदार ना समझें।
हम्म
अगर अपने अठारह हज़ार पे बेच के बैठे तो समझदार हैं, अब अब ज़्यादा समझदारी दिखाने का टाइम नहीं।
राइट।
तो पेशेंस से अपनी अच्छे stocks को होल्ड करें, पहली चीज़।
हम्म
दूसरा, जो भी खरीदना है अच्छे ट्रैक रिकॉर्ड वाले मार्केट लीडर्स खरीदना है।
हम्म
मिड कैप और स्मॉल कैप शेयर बाद में खरीदेंगे, उसमें पाँच पंद्रह दिन के लिए वो कुंभ का मेला लगेगा, जब बढ़िया तेजी बनेगी उस समय आपको निकलने का मौका मिलेगा, लेने का मौका मिलेगा, तब कर लेंगे। अभी इन्वेस्टमेंट के लिहाज से आपको मार्केट लीडर्स लेने, सेक्टर के जो लीडर्स हैं, nifty के market के टॉप हंड्रेड stocks के बाहर नहीं जाना है, ये ध्यान में रखिए।
ओके
तीसरा, कैश is king, पैसा तैयार रखिए।
हम्म
बाजार कभी भी आपको मौका दे सकता है।
हम्म
अब वो मौका चाइना ताइवान से आएगा, रशिया यूक्रेन से आएगा, या किसी एक्स वाई जेड से आएगा, या कोई यूरोप के एक दो देश बर्बाद होंगे उससे आएगा, मुझे नहीं पता।
वो नहीं पता। हम्म
लेकिन जब मौका आएगा और पैनिक होगा, और वो पैनिक बिना किसी वजह के होगा।
हम्म
अचानक आपको दिखेगा अरे ऐसी कोई खास वजह तो नहीं है, एक पोर्चुगल या इटली उड़ गया तो उस वजह से इतना खराब होना चाहिए क्या? ग्लोबल जीडीपी में तो उसका हिस्सा है पॉइंट वन परसेंट टाइप है।
हम्म
लेकिन सवाल वो नहीं है, सवाल सेंटिमेंट का।
करेक्ट
तब जो पैनिक मचेगा उसमें आपको खरीदना है।
ओके।
अगर अगले छः महीने में ये होता ना हो तो बेहतर है, हो गया तो तब आपको बिना वजह के पैनिक, और अच्छे ट्रैक रिकॉर्ड वाले स्टॉक से मेरा मतलब है खरीदने का मन करे तो आपको आईटीसी लीवर खरीदना है, जोमेटो नहीं खरीदना।
हम्म हम्म राइट हाँ <laughs> ये असर करना जरूरी है।
हाँ, मतलब एग्जाम्पल दे रहा हूँ।
हाँ
तो अच्छे लीडर्स का मतलब ये कि उस सेक्टर के बढ़िया stocks आपको खरीद के रख लेना है और बाकी पैनिक के लिए कैश तैयार रखिए।
तैयार रखिए,
कभी भी मौका आएगा, आया तो ठीक, नहीं तो आपका कैश तो कैश ही है।
हम्म तो आउटलुक भी दीजिए सर, अगले छह महीने में ये मौका मिलेगा, आपकी क्या नजरिया अगले छह महीनों के लिए बाजार का?
बहुत ज़्यादा ऊपर नीचे होगा इसकी संभावना फिलहाल कम है, क्योंकि इवेंट्स ड्राइव करेगी।
अच्छा।
और दीप उस लिहाज से अगर मेरे ख्याल से 10% ऊपर 10% नीचे, नीचे की तरफ आपको 14,000, ऊपर की तरफ 17,500, ये रेंज रहना है। एक तरफा व्यू लेना आपके लिए मुश्किल रहेगा, लेना भी नहीं चाहिए इस market में, क्योंकि इवेंट्स ही ड्राइव करेंगे।
हम्म
अगर समझिए रशिया यूक्रेन का सब सलट गया और चाइना ताइवान का कुछ बड़ा नहीं हुआ, यूरोप कोई बर्बाद नहीं हुआ, आप 10 से 15% market को ऊपर देख सकते हैं।
हम्म हम्म ओके
और अगर ये तीनों नेगेटिव साइड पर हो गए तो आप 10-15% घट भी सकते हैं।
हम्म राइट
तो 10% की रेंज अदरवाइज आपकी ट्रेडिंग की रहेगी कि नीचे चौदह साढ़े चौदह हज़ार स्ट्रॉन्ग सपोर्ट हो गया, ऊपर सत्रह साढ़े सत्रह हज़ार आपकी बड़ी रुकावट वाली जगह होगी, इसमें आपको ट्राई करना है।
हम्म
और अगर आपको छः महीने के लिहाज से व्यू करना है तो फिर आपको एक्सट्रीम व्यू जो भी बनता है उसके विपरीत आपको ट्रेड लेना है, वो हिम्मत करनी पड़ेगी।
हम्म वो हिम्मत करनी पड़ेगी। चलिए, तो ये है आपके लिए अगले छः महीने का आउटलुक। अच्छा सर, टाइम थोड़ा बाकी है, एक स्पेशल चीज़ आपके लिए तैयार करी है, रैपिड फायर राउंड.
हम्म बताएं। अच्छा,
रैपिड फायर बनाए। हाँ। ये उन क्वेश्चंस पे बेसिस है जो व्यूअर्स हमें भेजते हैं, रोज जानना चाहते हैं आपसे, कुछ हमारी टीम ने भी आपके लिए तैयार करें।
तो रैपिड फायर में दस दस सेकंड तो मिलेंगे ना वहाँ, या हाँ ना में ही बोलना है, कोशिश करूंगा जितने शॉर्ट दे दूं।
दस दस सेकंड का आपके पास टाइम है। हाँ, कोशिश करें जितना आप, दस दस सेकंड का टाइम है।
ठीक, हाँ
शुरुआत करता हूं मैं। पहला क्वेश्चन, अगले छह महीने के लिए क्या इन्फ्लेशन सबसे बड़ा फोकस बना रहेगा?
हम्म हाँ बिल्कुल पक्का। महंगाई सबसे बड़ी चिंता है, यस,
महंगाई सबसे बड़ी चिंता है। क्या महंगाई सेकंड हाफ में नीचे आएगी या कम होगी एटलीस्ट?
कम होगी लेकिन ज़्यादा कम नहीं होगी।
थोड़ी ज्यादा।
हाँ, उसका रीज़न है कि पिछले साल हमारी जुलाई से लेकर दिसंबर तक की महंगाई दर आ, कम थी, तो वो बेस इफेक्ट जो है ना, उस बेस इफेक्ट की वजह से इस, इस छः महीने में वैसे कम भी होगी, लेकिन आपको ज़्यादा कम नहीं दिखेगी।
हम्म जी हम्म। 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 हाँ, वैसे कम होगी।
लेकिन हाँ, कम होना शुरू हो जाएगी, ये पक्का है।
हम्म। अच्छा।
सो जो महंगाई का वर्स्ट टाइम था वो हम देख चुके हैं, अगले छः महीनों में कम होगी, लेकिन बेस इफेक्ट की वजह से दिसंबर तक थोड़ा आपको आंकड़ा बड़ा दिखेगा।
हम्म। परेशानी फिर भी बनी रहेगी थोड़ी, ठीक है।
हाँ,
कमोडिटी के दामों का क्या होगा? थोड़े कूल ऑफ हो गए क्या और कूल ऑफ होंगे?
हंड्रेड परसेंट। पहली चीज़ तो ये कि दीप, कच्चे तेल को छोड़ दीजिए, जो मुझे नहीं पता आ, कि वो पीक हुआ या नहीं हुआ, लेकिन बाकी सारे कमोडिटीज़ के दाम पीक हो चुके हैं।
हम्म। अच्छा, वो जोकर है। हाँ। हम्म।
मेटल्स, खाने पीने की चीज़ों की जो दूसरी कमोडिटीज़ है वो अनलेस कि पूरी दुनिया में तीसरा महायुद्ध हो जाए, बहुत कुछ खराब हो जाए, तब तो अलग बात है।
हम्म। हम्म।
वो खाली जियो पॉलिटिकल टेंशन की रशिया ताइवान, रशिया यूक्रेन और लड़ ले या चाइना ताइवान लड़ ले, तब तो कमोडिटीज़ के दाम फिर भी ऊपर आ सकते हैं।
हम्म। हम्म।
उसमें भी खाने पीने की चीज़ों के ज़्यादा नहीं आएंगे। मेरा ये मानना है कि अदरवाइज कमोडिटीज़ अपना पीक देख चुकी है। हाँ हाँ, अब, अब वो भाव वापस मेटल सेटल्स के नहीं आएंगे, नहीं आएंगे, बिल्कुल नहीं आएंगे।
अरे वाह, ये तो बड़ा वैसे नहीं आएंगे। हम्म।
सिर्फ कच्चा तेल का मैं नहीं कह सकता कि आ जाए नहीं आए, बट बाकी किसी के भाव, बाकी सबके भाव टॉप कर चुके हैं, बाकी टॉप कर चुके हैं।
तो तेल एक वाइल्ड कार्ड है, बाकी पीक हो गया। चलिए, ये तो अच्छी बात है।
हम्म।
तो फिर क्या ग्रोथ वापस आएगी?
नहीं, ग्रोथ धीमी पड़ेगी।
नहीं? अच्छा।
इनफैक्ट जब आप टाइटनिंग करेंगे, ब्याज दरें बढ़ाएंगे और आपके इंटरेस्ट रेट्स बढ़नी है, महंगाई को काबू में लाना, तो ग्रोथ धीमी पड़ेगी, बढ़ेंगी नहीं।
हम्म। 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 बाजार का क्या होगा, गिरेंगे या चढ़ेंगे?
दोनों, हाँ <laughs> दोनों हो गई, दोनों दिखेगा।
दोनों? <laughs> ये कैसे? हाँ, हाँ।
सात से दस परसेंट की रेंज आप मानकर चलें आइदर साइड, पंद्रह पाँच सात सौ आठ सौ के आसपास है, दस परसेंट ऊपर गिन लीजिए, दस परसेंट, सात से दस परसेंट ऊपर, सात से दस परसेंट नीचे।
हम्म। ओके। हम्म।
खराब खबरों पे एक्सट्रीम व्यू जब भी बनेगा उसके विपरीत लेना है, बहुत तेज़ी से घट जाए वहाँ खरीदना है, बहुत तेज़ी से बढ़ जाए वहाँ देना है, दोनों तरफ का व्यू हंड्रेड परसेंट।
अच्छा, वो दोनों मौके उठाने आपको फायदा, ठीक है। एफ आई क्या करेंगे, ये बेचते रहेंगे या वापस भी आएंगे?
एफ आई क्या करेंगे, ये, ये एफ आई से मत पूछो, ये सिर्फ क्रूड देख लो।
अच्छा। आ, ओके।
अगर अगले दो महीनों में दीप क्रूड अगर अस्सी नब्बे डॉलर के आसपास आ जाए तो एफ आई खरीदना शुरू कर देंगे।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये बहुत बड़ी चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ, इससे आप इसको एक बार अंडरलाइन करके फिर से, भले आपका रैपिड फायर है लेकिन नोट करिए कि अगर
हम्म। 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 जी। हम्म। हम्म।
एफ आईज तब तक बेचते रहेंगे जब तक सौ डॉलर के ऊपर क्रूड है, जब तक सौ डॉलर के ऊपर है तब तक एफ आईज बेचते रहेंगे।
सौ डॉलर पे। हम्म। तब तो वापस कब आएंगे?
और खरीदने का मामला जब है अगले दो महीनों के अंदर अस्सी नब्बे डॉलर के नीचे क्रूड आ जाता है तो एफ आईज खरीदना शुरू कर देंगे।
हम्म। हाँ, ओके। अच्छा।
तो सौ डॉलर के ऊपर नहीं खरीदेंगे, ये लिख के रख लीजिए।
हम्म।
या फिर बहुत गिर गिरा के मार्केट अच्छे लेवल पे आ जाए कि nifty चौदह हज़ार पे आ गया फॉर एग्जांपल, तो एफ आई के लिए वो खरीदने लायक लेवल हो जाएंगे, क्योंकि वो बहुत हल्के हो चुके हैं, काफ़ी कुछ बेच चुके हैं, उन लेवल के आसपास खरीदेंगे वापस से।
हम्म। हम्म।
या तो क्रूड अस्सी नब्बे आ जाए तब भले ही nifty सत्रह हज़ार हो तो भी वो लेंगे, तब भी लेंगे, सोलह हज़ार पे भी लेंगे अगर क्रूड अस्सी नब्बे डॉलर आ जाता है तो।
हम्म। ओके। हाँ। ठीक है, तो ये दोनों फैक्टर्स हैं जिस पर रखनी है नज़र।
बिल्कुल बिल्कुल
ठीक है। अच्छा, हमारी घरेलू निवेशकों का क्या, अब तक तो अच्छा सपोर्ट दिया है, क्या आगे भी ये सपोर्ट बना रहेगा?
रहेगा, रहना चाहिए और रखिए।
हम्म।
तीसरी महाशक्ति है और वो आपको पावर दिखाना भी चाहिए और वो खरीदना भी चाहिए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं।
हाँ।
मुझे नहीं लगता कि आपको कहीं कोई दिक्कत वाली बात है।
हम्म।
आ, भरोसा रहेगा भी, और मुझे नहीं लगता कि लोकल फ्लोज इतनी जल्दी खत्म होने वाले हैं, क्योंकि अब तो बदलाव आ रहा है, लोगों को फाइनेंशियल सेविंग की समझ आ रही है।
अच्छा। बिल्कुल। हम्म।
ठीक है, कम होगा अनडाउटेडली, लेकिन रिवर्स हो जाएगा, जो इन्वेस्टमेंट आ रहा है वो बंद होकर रिडम्पशन होना शुरू हो जाएंगे, वैसा अभी तो नहीं लगता।
हम्म। वैसा नहीं होगा तो भरोसा उनका रहेगा। अच्छा, रुपए का क्या होगा सर?
बहुत ख़राब नहीं होगा दीप, होना था हो गया।
ओके।
बयासी तिरासी वर्स्ट के सिनेरियो में, वो भी तब जबकि क्रूड 125 130 हो जाए तो।
राइट।
अगर क्रूड अगर यहाँ रुक जाता है 115 डॉलर के आसपास, रुपए का और क्रूड का कोरिलेशन है, तो मुझे नहीं लगता कि इससे बहुत ज़्यादा इससे अब हम ख़राब होने चाहिए।
हम्म। राइट। ओके।
आ, इतनी ताकत तो इकोनॉमी की है, और अगर क्रूड थोड़ा गिर गया तो हम शायद और ज़्यादा बहुत ख़राब भी ना।
हम्म।
तो मेरा ये समझना है पाँच छः परसेंट इस साल हम गिर चुके हैं, पाँच एक परसेंट और गिन लीजिए सेवेंटी नाइन से एटी थ्री, इससे ज़्यादा ख़राबी नहीं दिखती मुझे।
हम्म। हम्म। अच्छा।
तो रुपया बहुत ज़्यादा ख़राब होगा ऐसा नहीं होगा, मेरे ख्याल से एटी टू एटी थ्री, बाकी कोई एबनॉर्मल सिचुएशन कोई हो जाए वो तो पता नहीं, जो हम सोच सक-, सकते हैं देख सकते हैं उसमें मुझे इससे ज़्यादा ख़राब नहीं दिखता।
हम्म। वर्स्ट केस में। हम्म। अच्छा, तो फिर कौन से सेक्टर्स पर रखनी है नज़र?
हम ऑटो पर पॉजिटिव हैं, ऑटो एंसिलरी पर पॉजिटिव हैं, ये दोनों सेक्टर पसंद है ही।
हम्म।
आ, उसके अलावा एफएमसीजी ज़्यादा बेहतर दिख रहा है क्योंकि लोकल कंजम्पशन है।
हम्म। राइट।
सो लोकल कंजम्पशन पे अब आना पड़ेगा जब ग्लोबल रिसेशन की बातें हो रही, तो इसके अलावा एफएमसीजी आपको बहुत अच्छा मौका देंगे, आईटीसी टाइप के stocks, लीवर टाइप के stocks, फार्मा अब बेहतर हो रहे हैं वैल्यूएशन के हिसाब से, फार्मा में खरीदारी का मौका है।
लेवल आ रहे हैं। हम्म।
बैंक्स पसंद है, रहेंगे, और कमर्शियल रियल एस्टेट वाले stocks है वहाँ पर थोड़ी सी मुझे लगता है कि तेजी बन सकती है।
बिल्कुल। ओके। ऑफिस स्पेस वाले और वैसे।
ऑफिस स्पेस वाले, कमर्शियल रियल एस्टेट वाले जो stocks हैं वो भी अच्छे रह सकते हैं।
वहाँ पर।
नेगेटिव साइड पे मेटल अच्छा नहीं लग रहा है क्योंकि मेटल ना, क्योंकि ग्लोब जब मे, मेरा व्यू है कि मेटल के दाम टॉप हो चुके हैं, तो मेटल अगर बढ़ के भी आएंगे तो सप्लाई आएगी, और अभी भी थोड़ी सी जगह और बाकी है, थोड़ा और गिरेंगे उसके बाद हम देखेंगे।
<laughs> बिल्कुल। पीक हो गया है, हाँ। हम्म।
कच्चे तेल से जिन कंपनियों को नुकसान होता है वो अभी भी दूर है, क्योंकि कच्चा तेल जब तक नीचे नहीं आता वहाँ पर अभी भी दूर रहना है। IT थोड़ा और गिरेंगे तो खरीदारी का मौका बनेगा, अभी थोड़े महंगे, अगर शायद पाँच एक परसेंट का करेक्शन और आ जाए, पाँच सात परसेंट का IT index में, तो फिर ये बाय ऑन डिप्स हो जाएगा, फिर यहाँ पर हाँ तब मौका मिलेगा।
तब मौका मिलेगा। ठीक है, आखिरी सवाल फिर, एस I Ps जिनके हैं market में, क्या करें? कंटिन्यू करें, बदलाव करें, क्या करना है?
कंटिन्यू करें, बदलाव करने की तो भूल ही जाइए।
हम्म।
एक नया टर्म देता हूं आपको, मीडियम ब्लास्ट एसआईपी शुरू करिए।
ओके।
बारह महीने के लिए बारह इंस्टॉलमेंट डालिए बड़ी वाली।
यूजुअल से बढ़ाकर, हाँ।
हाँ, एक तो आपकी जो जाती है वो जाने दीजिए, जो भी जाती है करती है वो उसको कंटिन्यू करिए।
हम्म।
नई एक एसआईपी शुरू कर दीजिए अगले बारह महीने के लिए।
ओके।
हर महीने आपका एक एक इंस्टॉलमेंट जाना चाहिए, और वो बारह महीने के लिए डाल के उसको तीन से पाँच साल के लिए छोड़ दीजिए, आपके पैसे बन जाएंगे।
हम्म। तब बन जाएंगे।
हाँ, अगर एक साल आप पैसा लगा सकते हैं और पाँच साल आप होल्ड कर सकते हैं, या market आपके लिए एकदम परफेक्ट है, ये कर लेना चाहिए और कुछ करने की ज़रूरत नहीं।
हम्म।
अच्छा फंड देख लीजिए, नहीं समझ में आए तो nifty में या Sensex के फंड में पैसा लगा लीजिए। सिंपल सी है, बारह महीने के लिए मीडियम ब्लास्ट एसआईपी करिए।
काफ़ी लोग खुश होंगे ये सुनकर।
पिछली बार आपको याद होगा हमने कहा था शॉर्ट ब्लास्ट एसआईपी छः हफ्तों के लिए कीजिए।
शॉर्ट ब्लास्ट।
मैं अब छः छः हफ्तों की बात नहीं कर रहा क्योंकि वो एबनॉर्मल सिचुएशन थी, market बहुत गिरा हुआ था, आज एबनॉर्मल नहीं है उतनी, तो इसलिए मुझे नहीं पता कि अगले बारह महीने में किस जगह बॉटम बनेगा।
करेक्ट। हम्म।
तो अगले बारह महीने आप बारह इंस्टॉलमेंट डाल दीजिए और बैठ जाइए शांति से।
हम्म। बड़ी वाली। चलिए सर, तैयार रहेंगे और रोज़ की तरह आप तो ऑफकोर्स बाजार पर अपना व्यू देंगे, बट हमने सोचा एक थोड़ा लंबे समय के लिए सेकंड हाफ कैसा रह सकता है, तो ट्रूली BETTER HALF हो सकता है, ये संभावना है।
बिल्कुल होना चाहिए, उम्मीद पे दुनिया कायम है।
क्वेश्चन मार्क है बट वो कन्वर्ट हो सकता है ऑफकोर्स।
बाकी तो जो कुछ बदलेगा उसके लिए रोज हम हैं ही, लेकिन फिलहाल इन्वेस्टर्स के लिहाज से ये एक डायरेक्शन आप ले सकते हैं।
बिल्कुल सर, बहुत बहुत शुक्रिया जुड़ने के लिए हर बार की तरह और समझाने के लिए आपका बाजार पर नजरिया और आने वाले छह महीने कैसे रह सकते हैं। आप सबका भी बहुत बहुत शुक्रिया, रोज तो आप हमारे साथ जुड़ते ही हैं, इस खास प्रोग्राम में भी जुड़ने के लिए आपका शुक्रिया। बने रहिए Zee Business के साथ।